तो गाईस अगर आप भी गुरुय अप के थुरू मिचुल फ़न एसाइपी में इन्वेश्ट की हो और इन्वेश्ट की हुए एमाउंट को किस करण से रिडिम करना चाहतो हो तो कैसे रिडिम करोगे पूरी जनका इस स्टेप बाई स्टेप बदने वाला हो और साधी साथ ल पदा दुख कि गुरुय अप से मिचुल फ़न एसाइपी एमाउंट रिडिम करना बहुत ही आसान है तो इसके लिए सबसे पहले अपने मॉइल में गुरुय अपको अपन कर ले रहा हूं और गुरुय अपकर समय पीन मांगता है तो पीन डाल कर लोगिन कर लेना है और जै इसके बाद यहां से आपको उस फर्ण को स्रेट करना है जिस फर्ण का मनी रिडिम करना चाहते हो तो यहां पर यहां पर मैं एक फर्ण स्रेट कर लेता हूं और आपको मनी रिडिम करके दिखायता हूं तो फर्ण स्रेट करने के बाद आपको रिडिम करना है और उसके पर आपको amount देना है, जितना आप amount redeem करना चाहते हो, तो आप जितना amount invest किये हो, उससे अगर आप कम amount redeem करना चाहते हो, तो आप redeem कर सकते हो, और अगर आप total amount redeem करना चाहते हो, तो यहाँ पर आपको redeem all all options में क्लिक करना है, और उसके बाद नीचे में verify and redeem all all options में क्लिक करना है, औ और उसके बाद आपके रेश्टेट इमेल आड़ी और मोलन पर एक OTP आता है तो यहाँ पर काफी समय स्लो कर देता है तो आपको नीचे में कंफर्म वाले और उसमें क्लिक कर देना है और उसके बाद रेडियम और प्लेस हो जाता है और उसके बाद गुरु वेप के द्वारा जो रेडियम चार्जर्जर्स होते हैं और डेट्रिकेट कर लिया जाता है और एक से दुदिन बाद ही आपके गुरु बैलेंस में SAP एमाउंट को सेंड कर देता है और उसके बाद गुरु वेलेंस से अपने बैंकाउंट में SAP मनी को विड्रो कर सकते हो और अगर आपको गुरु वेलेंस से मनी विड्रो नहीं करने आता है तो इसको पर complete tutorial है आप जा के देख से तुम्हें चैनल पर तो आई हो किलियर हो गया होगा कि किस परगार से नेक्स वीडियो में नेक्स किसी अपरेट कर साथ